हेलो वेलकम हम FRENCH REVOLUTION पढ़ रहे थे, जहां हमने फर्स्ट पार्ट में पढ़ा था कि फ्रांस एक मोनार्क स्टेट था, जहां पे राजा के पास ही सारी पावर होती थी और फ्रांस की सोसाइटी थ्री स्टेट में डिवाइड थी, डिवाइडेड थी, जिसमें फर्स्ट स्टेट में क्लर्जी आते थे, ऐसे लोग जो चर्च से जुड़े होते थे। सेकंड में नोबल्स आते थे, वो लोग जिनके पास बड़ी बड़ी ज़मीनें होती थी। और थर्ड स्टेट में हमारे पास मर्चेंट्स एंड लॉयर्स और पेजेंट्स आते थे एंड लैंडलेस लेबरर्स आते थे। तो हमने देखा कि जो ज़्यादातर टैक्स देने की जब बारी आती थी तो जो पेजेंट्स होते थे, जो किसान लोग होते थे, थर्ड स्टेट से जो बिलोंग करते थे, उनको ही मैक्सिमम टैक्स देना पड़ता था। और जो फर्स्ट और सेकंड स्टेट के लोग होते थे उनको स्पेशल प्रिविलेज होते थे और उनको टैक्स से भी एग्जेम्प्ट किया जाता था। तो आज हम देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे कारण थे, कौन-कौन से ऐसे इवेंट हुए जिसकी वजह से जो फ्रांस रेवोल्यूशन थी वो स्टार्ट हुई। तो हमारा the outbreak of the revolution, outbreak mean होता है स्टार्ट। तो कैसे फ्रांस की रेवोल्यूशन स्टार्ट होती है? तो जैसे कि हमने ये देख ही लिया है कि फ्रांस की सोसाइटी कैस, किस, किस हिसाब से डिवाइडेड थी। तो ओल्ड रिजीम, जब पुराना राज था, उसमें क्या होता था कि monarch did not have the power to impose tax, उसके पास कोई भी शक्ति नहीं होती थी अकेले किसी भी टैक्स को, किसी भी कर को लागू करने के लिए। तो उसको क्या करना पड़ता था, एक ई स्टेट जनरल की बैठक बुलानी पड़ती थी। तो वही ई स्टेट जनरल की बैठक एक नया टैक्स प्रपोजल में ला सकती थी। तो जब ई स्टेट जनरल की बैठक होती थी, जो एक पॉलिटिकल बॉडी थी जिसमें three state send their representative, तीनों जो स्टेट थी, first estate, second estate and third estate, तीनों, तीनों स्टेट्स अपने रिप्रेजेंटेटिव्स भेजती थी और वही रिप्रेजेंटेटिव आगे टैक्स इम्पोज करने का काम करते थे। हालांकि इससे पहले जब थ्री स्टेट की बैठक बुलाई गई थी, मीटिंग बुलाई गई थी टैक्स लगाने की, वो 1640 में बुलाई गई थी। अराउंड हंड्रेड ईयर पहले ये मीटिंग बुलाई गई थी और टैक्स को इम्पोज किया गया था। तो जब फिफ्थ मई 1789 में लुई सिक्सटीन ने असेंबली स्टेट जनरल की मीटिंग बुलाते हैं, तो वो कहाँ बुलाते हैं, रिप्रेजेंट हॉल ऑफ बरसाई। तो आपको पता है कि फ्रांस का जो राजा था वो बरसाई के महल में रहता था, वहीं पे वो एक होस्ट करता है डेलीगेशन तीनों स्टेट की। तो जिसमें फर्स्ट और सेकंड स्टेट के 300 रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, जो क्लर्जी होते हैं और नोबल्स होते हैं उनके 300 रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, और जो थर्ड स्टेट होती है उसके 600 रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। तो third estate was represented by more proposed prosperous and educated member. तो आपको पता ही है जो थर्ड स्टेट में तो लॉयर्स भी आते थे, मर्चेंट्स भी आते थे और पेजेंट्स भी आते थे, मगर उनको रिप्रेजेंट करने के लिए जो प्रॉस्परस होते थे, वेल्थी होते थे और साथ में जो एजुकेटेड मेंबर होते थे, वही थर्ड स्टेट को रिप्रेजेंट करते थे। और जो पेजेंट्स होते थे, आर्टिशन होते थे, वुमेंस होते थे, उनको असेंबली में जाने की अनुमति नहीं थी, they were denied. However their grievances and demand, पर उनकी जो शिकायतें थी, उनकी जो डिमांड्स थी, उसका फोर थाउजेंड लेटर्स का एक बुक बनाई गई और जिसको असेंबली में पेश किया गया। तो वोटिंग जब होने की बारी आती है तो टैक्स इम्पोज करने के लिए तो पहले ये सिस्टम था कि हर एक स्टेट का एक बोर्ड होता था। एक बोर्ड क्लर्जी का होता था, एक बोर्ड नोबल्स का होता था और एक बोर्ड जो थर्ड स्टेट होती थी उसका होता था। उसके, उससे होता क्या था कि जब भी कोई रूल बनाना होता था, नोबल्स और क्लर्जी अपनी अपना अपना बोर्ड दे देते और अपनी सुविधा के हिसाब से ही अपना बोर्ड बनाते थे, अपना रूल्स बनाते थे। मगर थर्ड स्टेट इस, इससे एग्री नहीं था। वो चाहता था कि हर एक आदमी का एक बोर्ड होना चाहिए, जितने रिप्रेजेंटेटिव हैं हर एक का एक बोर्ड होना चाहिए। Each member would have one vote, हर एक मेंबर का एक एक बोर्ड होना चाहिए। जैसे 300 मेंबर थे फर्स्ट और सेकंड स्टेट के तो 300 बोर्ड्स उनके, और 600 मेंबर थे थर्ड स्टेट के तो उनके 600 बोर्ड्स होने चाहिए। तो वो एक विचारधारा और डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल फिलोसफर पे वो आधारित था। जैसे हमारे एक पास एक फिलोसफर था जिसका नाम था रोसो। रोसो ने एक बुक लिखी थी द सोशल कॉन्ट्रैक्ट. तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट में उसने कहा था कि एक आदमी के पास एक ही वोट देने का अधिकार होना चाहिए। When the king rejected the proposal, तो मगर जो राजा था उसने ये बात नहीं मानी। तो जो थर्ड स्टेट के मेंबर थे walked out of the assembly in protest. तो उसने इनका खिलाफत करने के लिए उस असेंबली से वॉक वॉकआउट कर लिया, वहाँ से बाहर चले गए। और बाहर चले चले जाने के बाद उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक असेंबली बनाई। क्या नाम दिया उसको? नेशनल असेंबली। और ये कहाँ बनाई? बरसाई जो महल था उसके बाहर एक टेनिस कोर्ट था, तो उसी की ग्राउंड पे उन्होंने एक असेंबली बनाई और उसको नाम दे दिया नेशनल असेंबली। तो ये असेंबली ने एक एक कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट किया, एक संविधान बनाया फ्रांस के लिए, ताकि वो जो मोनार्क है, वहाँ का राजा है, उसकी पावर को कम कर सके, लिमिट कर सके। तो जो थर्ड स्टेट की जो नेशनल असेंबली थी उसके लीडर कौन थे? ये मिराबू थे और आबे सियाए थे। तो मिराबू हालांकि एक हाई प्रिविलेज सोसाइटी से बिलोंग करते थे, पर उनका मानना था कि सभी का वोट देने का अधिकार इक्वल होना चाहिए और रूल बनाने का सभी का जो अधिकार है वो इक्वल होना चाहिए। He brought out the journals and delivers powerful speech to the courts assembled in the Versailles. तो उसने एक वहाँ पे बहुत ही अच्छा जर्नल लिखे, बड़े सारी ऐसी बुक्स लिखी और बड़ी सारी ऐसे पावरफुल स्पीचेस दी, जिसकी वजह से यहाँ वहाँ का जो क्राउड था बरसाई में असेंबली हुए, उनको उन्होंने इन्फ्लुएंस किया। नेक्स्ट है कि जैसे आप यहाँ पे इमेज में देख पा रहे हो, यहाँ पे ये मिराबू हो गए, मिराबू खड़े हुए हैं और ये स्पीच दे रहे हैं और बाकी जो थर्ड स्टेट के जो मेंबर्स हैं सारे आ, जो इनकी बातें सुन रहे हैं। तो ये एक पिक्चर पेंटेड की गई है जैक ल्यूस डेविड के द्वारा। ये क्या है? ये वही जो नेशनल असेंबली बनाई गई थी थर्ड स्टेट के द्वारा। नेक्स्ट उसी के बाद क्या होता है, जब आबे सियाई थे जो सेकंड रिप्रेजेंटेटिव थे, जो लीड कर रहे थे नेशनल असेंबली को, वो भी एक प्रीस्ट मीन एक क्लर्जी परिवार से संबंध रखते थे। उन्होंने भी एक पैम्फलेट इन्फ्लुएंस करने के लिए एक पैम्फलेट बांटे गए थे और उस पैम्फलेट का नाम था what is three third estate. तो ये उसके बाद क्या होता है कि जब नेशनल असेंबली बिजी थी बरसाइल में नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में, नया एक संविधान बनाने में, तभी जो फ्रांस था वहाँ पे बहुत ज़्यादा टर्म ऑयल था। टर्म ऑयल होता है, बड़ी ज़्यादा वहाँ पे डिसऑर्डर था। तो क्या क्या डिसऑर्डर था? तो बड़ा ज़्यादा सीवर विंटर, बड़ा ज़्यादा विंटर, बड़ी ज़्यादा सर्दी पड़ती है, जिसकी वजह से क्या होती है, वहाँ की फ़सलों की पैदावार अच्छी नहीं होती, वो बैड हार्वेस्ट होते हैं। तो बैड हार्वेस्ट होने की वजह से जो ब्रेड के प्राइस से वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ब्रेड के प्राइस बड़े ज़्यादा बढ़ने की वजह से और उनको एक्सप्लॉइट करने के, लोगों को एक्सप्लॉइट करने के लिए कुछ क्या करते हैं, उनको उनकी जो अपना फ्लोर होता है उसकी हॉर्डर करते हैं, सप्लाई करते हैं, उसकी जमाखोरी करते हैं। After spending hours in the queue at the bakery, crowd of angry women storms into the shop. तो कई घंटे क्यू में खड़े रहने के बाद, लाइन में खड़े रहने के बाद जो औरतें गुस्सा होकर उन्होंने शॉप में घुस जाती हैं और उनको उसको लूट देती हैं। तो साथ साथ में ये भी अफवाह फैल जाती है कि जैसे आपको पहले ही बताया था फर्स्ट जो हमने पढ़ा था कि किंग ने अपने ट्रूप्स को ऑर्डर दिया कि वो सिटी पे जाए और सिटी पे जाने के बाद लोगों पे फायर खोल दे। तो जिसकी वजह से आपको पता ही है seven thousand man and women की एक मिलेशिया बन जाती है। मिलेशिया बैस्टील की जो फोर्ट्रेस प्रिजन होती है, जेल होती है, उस पर हमला करती है और उसको तोड़ देती है। उसके बाद क्या होता है कि जल्दी ये अफवाह फैल जाती है कि जहाँ वहाँ के जो लैंडलॉर्ड हैं, तो लैंडलॉर्ड क्या कर रहे हैं कि जो वहाँ की पकी हुई फ़सलें हैं उनको उनको जला रहे हैं। तो जिसकी वजह से जो एजिटेटेड क्राउड होता है, स्टॉर्म, ये तो आपने पढ़ लिया कि नेक्स्ट है जो विलेज में ये र्यूमर फैल जाता है, तो जिसकी वजह से जो मैनर्स होते हैं, higher brand of brigades who are the destroy the reaped crops. तो मैनर होते हैं ऐसे लैंडलॉर्ड जिनके पास बड़ी बड़ी ज़मीनें थी। तो Catch the frenzy of fire जिसकी वजह से जो पेजेंट्स होते हैं seize the hoe and the pitch and attack the chateau chateau जहाँ पे किंग के रिप्रेजेंटेटिव होते थे नोबल्स होते थे, उन पे अटैक कर देते हैं एंड लूटेड the hoarded grain और वहाँ पे जितने भी ग्रेन्स होते हैं, उनको लूट देते हैं और जो उनके डॉक्यूमेंट होते हैं, जिनमें रिकॉर्ड रखा गया होता है वो सारा जला देते हैं। And the large number of nobles flee from fled from their homes और बड़े सारे जो नोबल्स थे, वो अपने घरों से भाग जाते हैं और बड़े सारे माइग्रेट होकर अपनी नेबरिंग कंट्री में चले जाते हैं। तो यहाँ पे हमने टू वर्ड पढ़े, एक तो चैट्यू पढ़ा। चैट्यू क्या होता है? एक कैसल होता है जहाँ रेजिडेंसी होती है, जो किंग की होती है, जहाँ नोबल्स की होती है। राजा जहाँ उनके जो नोबल्स होते हैं, जो ज़मींदार होते हैं, उनकी जो सेटलमेंट होती है उसे चैट्यू कहते हैं। नेक्स्ट है मैनर। मैनर भी सेम ही है, जो लैंडलॉर्ड होते हैं उनका मेंशन होता है, तो जहाँ और उनकी रहने की जगह होती है उनको हम मैनर कहते हैं। नेक्स्ट कि फ्रांस कैसे, पहले तो फ्रांस फ्रेंच एक मोनार्की हुआ करता था, सिर्फ राजा की सभी पावर हुआ करती थी, राजा के पास ही सारी पावर हुआ करती थी। उसके बाद फ्रांस एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन जाता है। कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की मीन मोनार्क तो है, राजा भी है, मगर उसके साथ एक कॉन्स्टिट्यूशन भी है, एक असेंबली भी है जो राजा की पावर को कर्टेल मीन कम कर रहा है। तो national assembly complete the draft of the constitution 1791। तो जो नेशनल असेंबली थर्ड स्टेट की बनी थी वो 1791 में जो कॉन्स्टिट्यूशन का संविधान था उसको कंप्लीट कर देती है। तो जिसकी वजह से क्या हुआ, तो जो मोनार्क की पावर्स थी उसको लिमिट किया गया। तो उसके अलावा concentrated in the hand of one head, तो ताकि पावर सभी बंदों के पास रहे, बल्कि एक बंदा सिर्फ राजा के पास हो। तो जिसमें क्या किया गया, तीन अलग अलग बॉडीज़ बनाई गई, एक बॉडी लेजिस्लेटिव बनाई गई, एग्जीक्यूटिव बनाई गई और जुडिशरी बनाई गई। तो लेजिस्लेटिव लेजिस्लेटिव का काम था लॉ को बनाना, और एग्जीक्यूटिव का काम था लॉ को लागू करना, और जुडिशरी का काम था न्याय करना। तो इस तरह से गवर्नमेंट के तीन अलग अलग से ऑर्गन बनाए गए। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हो तो जज हो गया जुडिशरी, किंग और मिनिस्टर हो गए एग्जीक्यूटिव, और नेशनल असेंबली होगी हमारी लेजिस्लेटिव। तो नेशनल असेंबली रूल बनाएगी, किंग और मिनिस्टर रूल को एग्जीक्यूट करेंगे, और जज जुडिशरी का काम करेगा, न्याय का काम करेगा। तो जज सीधा लोगों के द्वारा चुना जाता था, और जो नेशनल असेंबली थी तो उसको इलेक्ट्रोल जो इलेक्टर्स होते थे फिफ्टी थाउजेंड इलेक्टर चुनते थे, और इलेक्टर को लगभग फोर मिलियन पॉपुलेशन चुनती थी। तो फ्रांस में क्या था कि जो सबसे गरीब लोग थे, जो लैंडलेस लेबर थे, उनको वोट देने का कोई भी अधिकार नहीं था। जो एक्टिव उनको हम पैसिव सिटीज़न कहते थे। तो एक्टिव सिटीज़न वो थे जिनको वोट देने का अधिकार था। तो पैसिव सिटीजन्स में वुमेन्स भी आती थी, वुमेन्स को भी वोट देने का कोई अधिकार नहीं था। तो एक्टिव सिटीजन्स में वो लोग थे जो इलेक्ट्रल्स इलेक्टर्स को चुनते थे। तो ये फोर मिलियन थे, अराउंड फोर्टी लाख पीपल ऐसे थे जो फिफ्टी थाउजेंड इलेक्टर्स को चुनते थे और fifty thousand elector national assembly में seven hundred forty five member को चुनते थे और इसी नेशनल असेंबली में से मिनिस्टर को चुना जाता था और राजा के पास बिटो पावर थी। ये असेंबली राजा को कंट्रोल करती थी, मगर राजा कभी भी इस असेंबली को डिसॉल्व कर सकता था। तो इस तरह से जो फ्रांस था, फ्रांस में एक गवर्नमेंट बनाई गई जिसमें अलग अलग से तीन ऑर्गन्स बनाए गए। तो अब फ्रांस एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन गया था। नेक्स्ट वही है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन बना था, कब बना था? सेवनटीन नाइन्टी वन में पड़ा, बना था। तो जिसमें जो वोट देने का अधिकार था वो सिर्फ मैन को था और मैन जो उनकी जिनकी एज ट्वेंटी फाइव ईयर से अबव थी और जो टैक्स देते थे, जिन्होंने tax at least three day of labour wage was status of active citizen, जिन्होंने कम से कम तीन दिन की अपनी आमदन टैक्स में दी थी तो उन्हीं को वोट देने का अधिकार था और बाकी जो लैंडलेस लेबरर्स थे उनके पास कोई भी वोट देने का अधिकार नहीं था और उनको पैसिव सिटीजन कहा जाता था। नेक्स्ट जो constitution become the declaration of, तो बड़ी इंपॉर्टेंट है जो आज भी अलग अलग कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन में ये जो है कैरी किए जाते हैं, इस्तेमाल किए जाते हैं। तो वो क्या क्या है? Right of man and citizen, जिसमें एक आदमी के अधिकार आते हैं। राइट सच कौन कौन से अधिकार आते हैं? Right to life, right to freedom, right to opinion, equality before law. तो ये चीज़ें उस कॉन्स्टिट्यूशन में डाली गई थी। इवन इंडिया का जो अब आज का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें भी ये चीज़ें फ्रेंच के इस कॉन्स्टिट्यूशन से ली गई हैं। तो जिसमें क्या थे, हर एक आदमी के ह्यूमन बीइंग के जो बेसिक अधिकार होते हैं बाय बर्थ वो उसको दिए गए थे and can not be taken. इन अधिकारों को कोई नहीं ले सकता। कि क्या अधिकार हैं ये? हर एक बंदे को फ्रीडम ऑफ स्पीच है, हर एक बोलने बंदे को बोलने की आज़ादी है, फ्रीडम ऑफ ओपिनियन है, अपना पक्ष रखने का ओपिनियन है, हर एक बंदा ला के सामने इक्वलिटी बिफोर लॉ, हर एक बंदा ला के सामने इक्वल है। और ये सारे राइट कैसे हैं? इनएलिनिएबल। इनएलिनिएबल होता है ऐसे राइट जिनको अलग नहीं किया जा सकता। तो इसी तरह से ये फ्रांस की रेवोल्यूशन थी। कुछ मेन इंपॉर्टेंट ये रूल्स आ गए, जैसे man are man are born and remain free and equals in right. तो जो मैन है वो हमेशा आज़ादी पैदा होता है और हमेशा, और उसकी क्या होनी चाहिए, हमेशा इक्वल राइट उसको मिलने चाहिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वहाँ के रूल्स थे जो उसके कॉन्स्टिट्यूशन में इंट्रोड्यूस किए गए थे। जैसे लिबर्टी का आइडिया था, प्रॉपर्टी का आइडिया था, सिक्योरिटी का आइडिया था, कि ये सारे उस कॉन्स्टिट्यूशन में चीज़ें डाली गई थी।
तो the law has the right to forbid only action that are injured injurious to society. तो लॉ सिर्फ उन्हीं राइटों को फॉरबिड कर सकता था, रोक सकता था जिसकी वजह से समाज को कोई तकलीफ़ पहुँचे। तो no man may be accused, arrest or detained except in case are determined by law. किसी बंदे को पकड़ा नहीं जा सकता, किसी को बंदे को डिटेन नहीं किया जाता जो लॉ के अकॉर्डिंग नहीं आएगा। तो इस तरह के जो जो रूल थे ये कॉन्स्टिट्यूशन में इंट्रोड्यूस किए गए थे। तो नेक्स्ट है कि तब ज़्यादातर लोग पढ़े लिखे नहीं थे, अनएजुकेटेड थे, तो कुछ ऐसी इमेज थी जो रिप्रेजेंट करती थी अलग अलग आइडिया को। जैसे यहाँ पे ब्रोकन चेन्स दी गई है, तो ब्रोकन चेन्स एक तरह का जो स्लेव्स होते थे उनकी आज़ादी का प्रतीक हुआ करती थी। तो यहाँ पे बॉन्ड ऑफ दिख रही है और रॉड का फेसेस का, तो ये एक तीरों का एक गट्ठा है, तो जिसका नाम है कि, जिसका मतलब है कि अगर यूनिटी में रखोगे तो आपको स्ट्रेंथ होगी, अगर अलग अलग हो जाओगे तो आप वीक हो जाओगे। नेक्स्ट ये ट्रायंगल दिया है, ट्रायंगल के बीच में एक आंख आंख दी है, तो ये एक नॉलेज का सिंबल है। The ray of sun will drives away from the cloud of ignorance. तो यहाँ मतलब है कि जो सूर्य सन हमेशा, जो सन का है वो हमेशा बादलों से अलग होके इग्नोरेंस को रिमूव करता है। ये स्पेक्टर है, स्पेक्टर एक सिंबल था रॉयल पावर का, जो शाही पावर थी उसका एक सिंबल था कि जैसे राजा इसको इस्तेमाल करता था अपना हुक्म चलाने के लिए। ये स्नेक बाइट कर रहा है खुद की ही टेल को, इस ये एक सिंबल था अटर्निटी का। अटर्निटी मीन ऐसा प्रोसेस जो कभी ख़त्म नहीं होता। नेक्स्ट ये फ्रोजिन कैप है, फ्रोजिन कैप स्लेव्स पहना करते थे और caps worn by the slaves upon become free. तो ऐसे स्लेव्स, ऐसे गुलाम जब जो फ्री हो जाते थे उसके बाद ये फ्रोजी रेड फ्रोजिन कैप पहना करते थे। यहाँ पे एक लेडी दिख रही है ब्लू वाइट रेड में, ये फ्रांस का नेशनल फ्लैग था। ये लेडी दिख रही है विंग्स वाली, तो ये एक तरह का लॉ का प्रतीक थी। और लास्ट में हमारे पास एक ये टेबल है, टेबल चार्टर्ड लॉ टेबल है। ये एक प्रतीक था कि सभी के लिए इक्वल लॉ है और सभी लॉ के सामने बराबर हैं। तो ये हमारा था कैसे फ्रांस की रेवोल्यूशन आउटब्रेक होती है, स्टार्ट होती है और कैसे वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन जाता है। तो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे किस तरह से जो फ्रांस था, फ्रांस की अबॉलिश करता है मोनार्की को और रिपब्लिक कैसे बन जाता है और रिपब्लिक बनने के बाद वहाँ पे क्या-क्या चेंजेस आते हैं। Thank you.